शोट जाओ मैंने का पेट की बिमारी हो से, जितने भी परिकार की पेट की बिमारी आए, शोट जाओ इशोची के नाम से राइट नाओ इसी शेट, इसी शेट, फिलो जाओ, फिलो जाओ हालेलुया बढ़ा था, जिसके कारण बहुत परेशान थे, और बता रहे हैं कि इन्होंने इतनी मैडिसन ली फिर भी कोई फर्क नहीं पढ़ाता था, जिसके कारण बताते हैं जब भी अपनी बेटी को स्कूल बेजते तो वहां पर भी इसको प्रॉब्लम आ जाती थी, बहुत दर्द हो कुछ समय तक इसको फर्क रहता था, पर बहुत जादी प्रॉब्लम में थी, और अभी तक परेशान थे, पर जैसे इनको प्रभु की गोड नीज मिली और जैसे इन्होंने फर्स्ट मीटिंग को टैन किया, और उसके पहले इन्होंने काफी ट्रीटमेंट भी कराया, जैसे इन्होंने जब टैस्ट कराये, तो जब बता रहे ही कि डॉक्टर ने बताया, हम उस रपोर्ट को देखेंगे, जब इन्होंने टैस्ट कराये तो डॉक्टर ने बताये कि इसके पेट में इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है, जिसके कारण इसके दर्द सही नहीं हो रही, तो फिर इनकी मदर काफी परेशान होगे फिर भी इनको मेडिसन दे रहे थी पर इनफ्यक्षन की प्रॉब्लम भी साही नी औरी ती धुक्टर नीगा कि आप अल्टरा साउंड कराएं फिर इनोंने अल्टरासाउंड भी कराया तो डॉब्लम नीये कहा कि इसकी पेट में छोटी सब्सक्राइब तो इसकी फर्क नiggling ब परेशान दो इनकी फोल ननी चोटी बड़ी चिह दो कि प्रफी चाहिए इसकी प्रॉबLम ज्यादा पढ़ जाती थी तुझे काफी परेशान थी और जैसे इन्होंने फर्स्ट मीटिंग को 20 अगस्त की मीटिंग को जब इन्होंने अटेंट किया तुझे बताते हैं कि जैसे परमिश्य के दांस जब दुख्यों बिमारों के लिए प्रात्ना कर रहे थे तो जैसे टीम ने इनको साहित किया कि जो परमिश्य के दांस जब प्रात्ना करें तो आप अपने लिए रसीव करें तो जो इनकी बेटी काफी परेशान थी उस दिन भी इसके पेट में दर्द हो रहे थी उस कंडिशन में जैसे मीटिंग में लेकर आये थे इसको तो काफी प जैसे इन्होंने इस वर्ड को अपनी बेटी के लिए रसीव किया ग्रहन किया तो जैसे जिफिर आगे आये इन्होंने अपनी प्रॉब्लम के लिए परमिश्य के दांस को बलाया अभी हम उस वीडियो क्लिप को भी कि देखेंगे हालेलो या तो प्रेड़ जी शिस्ट्र आज पर्स्टाइम मीटिंग में आया और इनकी बेटी है जब अतारी के जब जब जे नौ साल की तो समय से इसके पेट में बहुत दर्दोरी थी दर्द रहती तो जब 11 साल के तीन सालों के कि बहुत ही दर्दोरी इनन सौरी करें कि शी श्रास में रहना ठीक है नेस्ट नेस्ट मताओ ड़स्ट इस अजय टार्याब कर दिया है और बीजे बताते हैं कि स्कुल भी जारी कोई प्राप्लम नहीं जारी इसको अब जि़िए पूरी तरह से स्प्राफ्स्टें फ्री ओ चुके इस कवाही के लिए प कि आइफ दया में कि दास का दने बाद धकरते हुर्त के नहीं पहाड़ी खलो सकदा इनमट करते हिए है उनल DAY यह कितने साल से यह प्रऑल मगें कितने साल से थी ये प्रोब्लम नहीं माईक उनको गो दो दिया है हां नो साल से ये प्रोब्लम थी बाप पूरे-बाप देखलो 9 साल की एस थी अभी कितनी होगी है अभी 11 होगी है 9 और 11 कितनी होगे 2 साल से हाँ ठीक है तो 9 साल की एस थी जब ये प्रॉब्लम शुरू होई और 2 साल तक ये इस प्रॉब्लम के कारण पीड़त रही ये बच्ची बहुत मेडिसन खाई लास कराया पर कोई फर्क नहीं पड़ा बोलो के कोई फर्क नहीं पड़ा बोलो के जिसके कारण इस से स्कूल भी जाया नहीं जा रहा था अगर चले जाती है किसी दिन मन बना कर वहाँ पर फिर प्रॉब्लम हो जाती है और स्कूल अले फिर घर बाज बेज देते हैं और दो साल इसके असी निकल के बोलो के आई पर जैसे गुड न्यूस थी बोलो के दी जैसे गुड न्यूस थी जिन्होंने भी दी क्योंकि जब ये पहली बार ही आए बोलो के आई कौन सी तारीकों आई है 20 अगस्त 20 अगस्त को पहली मीटिंग में आए और खुदवन के आत्म ने छुआ बोलो के आई आज आप के सामने है कोई दर्द नी कोई मेडिसन नी खाते है अब बच्चे कोई प्रोब्लम तो नहीं है न ठीक है न पूरी तरह अभी स्कूल जा रही है अभी स्कूल जा रही हो न अब कोई प्रोब्लम नी कोई दर्द नी होती देखो वारा परमेश्य कितना सामर थी दो साल से भई अभी दर्द नी कोई प्रोब्लम नी भले चंगे आज आपके सामनी है यह बच्ची और पूरी तरह से प्रमिश्य क्या कर दिया हील कर दिया चंगा कर दिया चोज से ताषिक रूख कर इस बात के लिए हम जान देने तूफार जदो यसू बोलता हम जाने ये तुपार जेदो येजु भोलिदा हम जाने ये तुपार जेदो येजु भोलिदा